गूगल पर जाना है सर्च एंजिन में आपको लिखना है और यहां पर आपको मिलेगा वालब आपको दिख रहा होगा जस्ट इसको इस लिंग को ओपन किजिए एकलिप्स का ओफिसिल ये साइट है और यहां पे आप देखेंगे Eclipse.org आए हो कि आप लोग देख पा रहे होंगे इसको Eclipse.org और स्लैस डाउनलोड और यहां पे आप आएंगे तो यह आप देख सकते हैं यह पूरा अपडेटेड हैं आज के डेट के अगर हम बात करते हैं और यहां पे डाउनलोड का ऑप्सन है जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे डाउनलोड होना शुरू होगा यह काफी वक्त लाएगा ड आप लोग देख पा रहें यह सब्सक्राइब करेंगे कि आप लोग देख पार हैं डाउनलोड फाइल से यहां पे एकलिप्स इंस्टेंट जे आर इडब्लू आइन शिक्टी फोर लिखा हुआ सभी लोगों को दिख रहा है यह सब नो राइट तो इसको बिक है जैसे ही आ सब्सक्राइब करना है और यह थोड़ा सा टाइम लेने के बाद यह एक ओपन होगा और यहां पे जो प्रॉसेस है मैं इस लिए स्टेप बाइस्टेप प्रॉसेस में बताने की कोईशिस कर रहा हूं तो यह बहुत सारे लोगों का इसमें बहुत इश्यू आता है कि कैसे कह सब्सक्राइब कर आया है अस्तुर्त पर को कि यहां होगा थोड़ा सा टाइम लेगा और यह ऑपन होगा इसको ऊपन होने देते हैं है बहुत साइब दो इसलिए मैं यहां पर को करके ही आपको एक एक चीज आपको दिखाऊंगा नहीं तो फिर बहुत साइब आज जाता है तो फर्स्ट टाइम देगा और इसमें कौन सा आप्शन सेलेक्ट करना है हर चीज के बारे में आपको बताऊंगा तो यह वेट कर लेते हैं पहले इसके लिए जहां पर हम लोग देखते हैं कि enterprise additional जो होता है उसके लिए तो यहां पे आप देखें क्या कि यहां एकक्व सब 2 आप्सट ऑले आपको नजहीं जाना है यह सेकेंड वाले पॉप्सिंस पर हम लोग आएंगे एक्लिप्स आई डी फॉर इंटरप्राइज जावा ठीक है और यहां पर थोड़ा समय इसको और यह करता हूं तो आप और बेटर तरीकेस आप देख पाएंगे यहां ठीक है यहां पर आपको यह वला अगर करते हो यानि समझने के लिए आपको यूज करना होगा एक्लिप्स आई डी फॉर इंटरप्राइज जावा एंड विब डिवलपर्स ठीक है इस बात पर आपको ध्यान देना इस पर आप जैसे आप क्लिक करेंगे यहां पर तो क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से ओपन होगा यहां पिस्ट सफ के अप्सटि कर्या के इंस्टॉल का अप्सन है इंस्ट्स खेलक ट्लिक करेंगे हि सुरु होगा यहां पर हो चुका है और यह थोरा सा वक्त ले गा कि तोड़ा सा टाइम लेगा मैं तोड़ा सा वेट कर लूँ और यह डिपेंड करता है कि आप क्या सिस्टम का स्पीड आपका इंटरेट का स्पीड इस सब को इस पर डिपेंड करता है और यह प्रोसस में स्कृइब पर सकता था लेकिन बहुत सारे जोगों को इससे पहले वाले जैने मिन में उनको ब这样 को फाट उसके रखभर की रहीं जाएगव और जी ने में लेगा है । कि आप लोगों में से किसके किसके पास यह इस तरीके से आपने किया हुआ है चैट बॉक्स में जरूब आप टाइप करें बताएगे किनके पास औरेडी यह सिट अप बना हुआ है येस मतलब कंप्लिट वेब अप्लिकेशन के लिए बात कर रहा हूं कोड़ जावा के लिए उसका नहीं बात कर रहा हूं जो वेब अप्लिकेशन की बात करते हैं इसके बारे में हम लोग यहां पर डिस्कुस करेंगों तो इसमें से और इसमें हमें Apache Tomcat की भी जरूत होगी Apache Tomcat इसमें किस तरीके से करना है तो यह चीज़ आप समझेए क्योंकि अगर आप कभी कभी आप इसा पूछे आप से क्या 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 आप अच्छी तरीके से नहीं करते हो तो फिर प्रॉलम्ड़िट होगा तो इसमें आज मैं आपको बता हूँगा कि मैं यहां पे किस तरीके से कंफिगर्ड करेंगे जब सींप्ल तरीके से स्कों कर सकते हैं जाए गया तोड़ासा कम्प्लीट हो चुका है यहां पे लाउंच के लिए आपको बोल रहा है आप जट क्लिक किजिए जैसे आप क्लिक करेंगे यहां पर आप सकते क्लिकिप आइड़ओंगे 2020 1030 दिखा रहाई है तीक है यह वरिजन इसका और यह जैसे जैसे पूपन होता है ओपन रूने के बाद इसमें हम Tomcat server किस तरीके से इसमें रखेंगे उसके बारे में आपको बताऊंगा और Tomcat का कोई भी version आप रख सकते हैं भी मैं आपको बताऊंगा कि उसको कहां से आप download कर सकते हैं मेरे पास download होगा वही मैं यूज कर लोगा लेकिन आपको बता दूँगा कि आप कहां से उसको आप कर सकते हो देखिए कुछी इस तरीके से ओपन होता अब यहां पर work space जो आप से पूछ रहा है कि work space आप कौन सा यूज कर रहे है बाइ डिफॉल्ट यहां पर यह जा रहा है कि सी में यूजर्स में कुछी इस तरीके से सकते हो किसी भी और दूसरे लोकेशन पर भी उसको आप कर सकते हैं जैसे मालों कि मैं डी ट्राइब में जा रहा हूं डी टाइम मैंने एक फुल्ट कर दिया क्या वेव एप्स जावा प्रोजेक्ट यह नाम दे दिया मैं ठीक है इसको सेलेक्ट किया आप सेलेक्ट है आप सब्सक्राइब करेंगे और इसके अंदर में क्या सब्सक्राइब करेंगे और इसमें हम टॉम्ट केट सर्वर और सर्वर क्यों जरुद्वत होता है उसके बारे में थोरा सा बताओंगा आपको तो एक वारे यह पहले यह उपन हो जाए फिर हम इसके बारे में और और बहुत तरीके से इसको एक्स्प्रेंट करूंगा कि अधिया आपके सिस्टम पर इस डिपेंड करता कि आपका के कंप्यूटर का कंफिगरेशन कितना अच्छा इंटरेट स्पीट कितना बढ़ियां सब्सक्राइब करेंगा फिर यहां पर तो साथ ले रहा हैं चलिए यह उपन हो करके हमें दे दिया ठीक है जब यह ओपन हो चुका है तो तो इसको पुरा रिफ्रेस होने देखें कुछ इस तरीके से ओपन होगा मैं इसको मैक्सिमाइज कर देता हूं यहां पर तो आपके टाइम डेगा यह क्लियर होगा मैं इसको मैक्सिमाइज करते हैं यह विल्कम पेज है यहां पर इससे टुटोरियल दिया हुआ कि आप एक कैसे यूज करना है तो इसको फिलाला स्क्रिप करो यहां विल्कम के जस्ट बगल में क्रॉस है क्लोज कर दो आप कुछ इस तरीके से आपके पास ओपन हो जाएगा यह कंप्लिटली फ्रेस्ट एकलिप्स है आपके सामने में हमने इसको ओपन किया है डाउनलोड करके पूरा इंस्टॉलेशन का प्रॉसस मैं आपको बता दिया अब यहां पर देखेंगे कि सर्वर यहां पर आपको दिखेगा सर्वर टैप आपको य सर्वर जो है वह कैसे हमें यहां पर लाएंगे सर्वर में आप गूगल पर जैसे जाओंगे वहां पर लिखोगे अपैची टॉमकेट मैं वापस यहां पर गूगल पर मैं जाता हूँ और यहां पर मैंने क्या लिख दिया कि एपैची टॉमकेट डाउनलोड ठीक है है आप देख सकते हैं और इसी का जो ऑफिसल वेबसाइट है हम सब उसका उफिसल वेबसाइट जो है उसी से आप लीजिएगा दूसरे वेबसाइट से लेंगे तो हो सकता है कभी वायरेस वेगर आ जाता है तो यहां पर आप देखेंगे टॉमकेट डॉट एपाइची आर जी इसका ओफिसल वेबसाइट है बस इसी पर आपको जाना है और यहां से आप डाउनलोड आप कर सकते हुआ ठीक है यह ओपन होगा टाइम लगएगा मैंने यहां पर डाउनलोड करके मैं रखा हुआ है ठीक है अब देखो आप अब करना क्या है कैसे कंफिगर करेंग हुआ है तो मैं मैंने जो डाउनलोड करके रखा हुआ है वो मैं आपको लिखा देता हूं मैंने सोफ़्वेर में एक एक डाउनलोड करके रखा हुआ है इस तरह के से बनेगा Apache Tomcat, इसको double click करेगे इसके अंदर में, लेकिन हमें कुछ इसमें करना नहीं, इसको install वेगर कुछ नहीं करना है, कैसे होगा, मैंने just location बताया कि जैसे मैंने इंटरनेट से download किया, Apache Tomcat, इसको unzip किया, तो ये file हमारे पास बन रहा है Apache Tomcat, और अब हमें इसी Apache Tomcat 7.0 को configure करना है मेरे eclipse से, अभी जो मेरे पास eclipse से, अभी आपके सामने brand new eclipse हमने यहाँ पर रखा हुआ है, कैसे करेंगे, configure देखिए, यहाँ पर है no server available है लेकिन उसके सामने ये भी लिखा है, click this link to create a new server, आप server बना भी सकते हो, तो मैंने यहाँ पर simply क्या करना है, यहाँ पर हमने click करन है, जैसे हम click करेंगे, जैसे एक चीज़ और पहले बता दो आपको, यहाँ पर windows में जाओगे, आपको view में जाओगे, यहाँ पर भी आपको server दिखेगा, कभी-कभी क्या होता है, कि यह server tab कभी-कभी आपसे मालो की गल्दी से आपने इसको close कर दिया, तो आपको server tab आपको लाओगे आप, या कभी-कभी जब eclipse open होगा, तो आपको server tab यहाँ पर नहीं दिखेगा, जैसे अभी आपको यहाँ पर markers दिख रहा है, properties दिख रहा है, data source दिख रहा है, snippets दिख रहा है, उसी तरीके से, यहाँ पर server तो दिख नहीं रहा है, तो उस server को यहाँ पर हम कैसे ला जाना है, other में जाना है, और यहाँ पर जो है न, type filter text, means what do you want to search, और इस search वाले जो बार है, उसमें आप type कर दो क्या आपको चाहिए, हमें चाहिए server, हमने यहाँ पर क्या लिख दिया, जैसे type क्या आ गया, यह server select कीजिए, और जैसे आप यहाँ पर open आप करोगे, आप देख क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद, बहुत सारे options आपको दिखा रहा है, और अब डिपेंड करता है कि अभी आपने टॉम के लिया हुआ है, यहाँ पर version 10 तक का यह support करेगा, ठीक है, लेकिन मेरे पास जो है कौन सा है, 7 है, तो मैं 7 को ही select यहाँ पर कर रहा हूँ, आपने अगर tomcat का version 8 लिया है, तो 8 select कीजिए, यानि अगर tomcat का version होगा, वही यहाँ पर select करना, मेरे पास 7 है, मैंने 7 को select किया, और अगर आपके पास 9 होगा, 9 को select कीजिए, आपके पास 10 है, तो 10 को select कीजिए, उसके accordingly करना, ऐसा नहीं किया, आपके tomcat का version कुछ और है, आपने download करके कुछ और रखा है, और यहाँ पर जो है mismatch नहीं करना, इस बात पर आपको ध्यान देना है, तो मैंने पहले से download करके रखा है, क्या tomcat का version 7, इसको select करना है, और फिर next button पर click करना, बाकी इसमें कोई चैनलेज नहीं करना है, just हमने इसको select कर लिया है, next button पर click करेंगे, click करने के बाद यहाँ पर आपको दिखा रहा है, और इसके just नीचे आपको दिखा रहा है क्या tomcat installation directory, मतलब आप से यह पूछ रहा है कि आपने पहल application से link कर दूँगा, आप जहां पर रखेंगे उसके साथ link करेंगे, मैंने यहाँ पर d drive में जा रहा हूं, software folder में, software folder में Apache tomcat आप देख पाएंगे, just इसको select करना है, even मुझको इसके अंदर भी नहीं जाना है, just you need to select this particular file और यहाँ पर select folder है, यहाँ पर select folder पर click कर दिया, आप यह automatic उले लिए, dk अंदर software है, उसको Apache tomcat 7.0 यहाँ पर हो चुका है, और फिर आप यहाँ पर next button पर click करेंगे, जैसे next button पर click करेंगे, यह container है, server का container है, यानि जो भी project आप बनाएंगे, इसी container में जाके store होगा, लेकिन अभी हमने कोई भी project नहीं बनाया है, that's why it's completely empty, अभी यहाँ पर एक भी project नहीं है, इसलिए completely empty है server हमारा, और यहाँ पर next अभी देखो, next अभी काम नहीं कर रहा है, then you have to click on finish button, और जैसे आप finish button पर click करोगे, तो आप देखेंगे, यह server जहाँ पर पहले नहीं था, अब यहाँ पर tomcat version 7 server at localhost यह आ चुका है, और अब यह हमारा server स configured हो चुका है, but अभी भी कुछ काम और हमारा बचा हुआ है, और वो क्या होगा, कैसे होगा, उस चीज़ को आप यहाँ पर समझे, यह यहाँ पर आ चुका है, configured हो चुका है, लेकिन यहाँ पर इसको select कीजिए, क्या करना है, simple सा select कीजिए, और right click करना है, आपको right click करने के बाद, just properties, यहाँ पर last option जो है, properties पर click करेंगे, और यहाँ पर general के अंदर, सबसे last option है, location, location में यहाँ पर दिया हुआ है, workspace, metadata, जो कि हमें यह नहीं चाहिए, हमें location क्या चाहिए था, Tomcat Apache का जो installation directory था, वो चाहिए था, हमें कैसे करना होगा, just उसके आगे option दिया हुआ है, switch location जैसे switch करेंगे, automatic और यहाँ पर apply किजिए, apply and close कर दीजिए, एक party खतम, अब जैसे यह चीज मैंने किया, आप यहाँ पर देखोगे, मेरे cursor पर focus करेंगे, तो servers करके यहाँ पर एक बन चुका है, ठीक है, और यहाँ पर इसके अंदर में आप देख सकते, यह configured, यहाँ पर server क configuration, server सब कुछ यहाँ पर आपकी click के साथ आ चुका है, लेकिन अभी एक काम और बचा हुआ है, और वो क्या, यहाँ पर just double click करना है, कहाँ पर किया, मैंने यहाँ यहाँ पर, यहाँ पर double click किया, एक tab open हो चुका है, और tab का नाम क्या है, local host, version 7.0, server at local host, यहाँ बहुत साथे options से मैं उसके बार डिसकस नहीं करूंगा, just यहाँ पर आप देखोगे कि use workspace metadata आपको यहाँ पर दिखा रहा है, does not modify, यहाँ पर इसको छोड़ दो आप, यह टिक किया हुआ है, ठीक है, इसको un-tick करो, और यहाँ पर जैसे टिक करोगे, use tomcat installation, बस यह select किजिए, और यहाँ प just पहले एक छोटा से star sign दिखेगा, I hope कि आप लोग देख पा रहे होंगे, just इसको control S करो, save करते होई, वो star निकल जाएगा, मतलब अभी आपने जो भी changes किया है, उस सब कुछ save हो चुका है, इसको आप close कर सकते है, मतलब अब आपका यह जो particular eclipse है, यह completely मेरे जो भी advance आवा का जो हम लोग आगे project हम create करेंगे, यानि JSP देखेंगे, हम लोग servlet देखेंगे, सभी को आसानी से यह run कर सकता है, अब बात यह है कि हम project हम एक बनाना चाहें, तो किस तरीके से project हम किस तरीके से हाँ पर create कर सकते हैं, तो यह तो पूरा मेने आपको क्या बता है, eclipse को setup करना, eclipse download कहां से होगा, उसको कैसे install करेंगे, उसमें हम Apache Tomcat को कैसे हम configure करेंगे, server अगर नहीं है, तो server कैसे लाएंगे, एक एक step मैंने आपको बताया, इसके बाद, इसके बाद हम कैसे कर सकते हैं, right, without internet नहीं होता है, internet के बिना possible नहीं है, download अगर आपको करना है, तो internet तो आपको चाह यह जो आप देख रहें, border है, यहां पर project explorer आपको दिख रहा होगा, बस धर ही यहां पर आपको right click करना है, right click करने के बाद यहां पर new और यहां पर dynamic web project आपको click करना है, क्योंकि हमें एक dynamic website बनाना है, dynamic web applications बनाना है, जहां पर request generate होगा और response generate होगा, तो यहां पर हमें क्या कर project करते थे, पोर जावा में, तो हम से project किया करते थे, लेकिन अभी मुझे dynamic web project करना है, तो हम क्या रखेंगे, यहां पर dynamic web project, click select रखेंगे, और यहां पर project का आपको नाम देना है, project का नाम, आप जो भी देना चाहो दे सकते हो, मैं यहां पर देदिया, my first web apps, कुछ इस तरीक time आपको दिखा रहा है कि यह particular project होगा, यह run कहां पर होगा, Apache Tomcat version 7 पर run होगा, इस बात को ध्यान रखना है कि कभी तभी अगर यह गलती से select हो गया, तो project run नहीं होगा, तो target run time हमेशा Apache Tomcat होना चाहिए, इस बात पर ध्यान देके करना है, ठीक है, और कोई changes आप मत कीजिए, next button पर click किजिए, यहां पर एक folder create होगा, src, उसके अंदर main, उसके अंदर java, automatic बनेगा, आप कोई changes करना नहीं है, बस next button पर click करते जाओ, directly finish मत कीजिएगा, next जब तक काम कर रहा है, next button पर ही click किजिएगा, अब next button पर हमने click किया, यहां पर आगया context route, context route बताता है क्या कि आ नाम का एक folder automatic create होगा, आप इसका नाम change भी कर सकते हैं, बट मैं recommend करूंबा कि उसे को advantage तो होगा, नहीं, क्यों उतना मेहनत करें, ठीक है, जो by default है, वही आप रहने दो, context route बताता है क्या कि आपने project का क्या नाम दिया है, इस बात पर आपको ध्यान दे के करना है, ठीक है, औ और कोई changes आप मत कीजिए, next button पे click कीजिए, यहाँ पे एक folder create होगा, src, उसके अंदर main, उसके अंदर java, automatic बनेगा, आपको changes करना नहीं है, बस next button पे click करते जाओ, directly finish मत कीजिएगा, next जब तक काम कर रहा है, next button पे ही click कीजिएगा, अब next button पे हमने click किया, यहाँ पे आगय context root, context root बताता है क्या कि आपने project का क्या नाम दिया है, उसके अंदर क्या होगा, एक content directly create होगा, src फोल्डर बनेगा, उसके अंदर main folder होगा, उसके अंदर में web app नाम का एक folder automatic create होगा, आप इसका नाम change भी कर सकते हैं, बट मैं recommend करूंगा कि उसे को advantage तो होगा, नहीं, क्यों उतना मेहनत करें, ठीक है, तो जो by deferred है, वो ही आप रहने दो, और ये part compulsory है, generate web.xml deployment descriptor, ये particular file तो आपको compulsory तोर पे tick करना ही है, अगर आप नहीं करेंगे, problem create करेगा, क्योंकि web.xml file बहुत important role play करता है, जब हम आगे putting आपको बताएंगे, तो उसके बारे हम काफी detailing discuss और ये आपके लिए project ready करके आपको दे दिया है, ठीक है, यहां पर my first web app, यहां पर आपको दिखरा होगा, expand, पे click किजिए, बहुत सारे यहां पर folders आपको दिखरा है, लेकिन आपको टैंसमेनी की जरूद नहीं है, एक एक चीज़ में आपको बताऊँगा, जरूद की जाओ, web apps के अंदर, web INF है, उसके अंदर जाओ, और यहां पर आपको web.xml आपको दिखेगा, क्योंकि हमने वहां पर एक checkbox था, checkbox को tick किया था, जिसकी वज़े से यह file बना था, अगर वहां पर tick नहीं करते तो यह web.xml file वहां पर create नहीं होता, इसलिए आपको यह वहां पर टिक करना जरूरी था, अब इसको double click करेंगे, double click करने के बाद, यहां पर फाइल ओपन होगा, और यह कुछ design का page open होगा, आप सोचेंगे हम coding यहां पर कहां पर करेंगी, तो coding का पार्ट यहां पर हो, अभी design वाले में होगा, ठीक है, यहां पर source है, उसको just बगल में, मेरे cursor पर focus जरूर करना आप लो, source, source पर जैसे click करोगे, तो हां पर फुरा code आपको यहां पर दिखाएगा, और यहां पर आपको error भी आपको दिखा रहा है, ठीक है, there is one error, यहां पर दिखा रहा है, 3.0 कुछ इस तरीके से आपको यहां पर error आपको दिखाएगा, ठीक है, सबसे साइज है, बहुत छोटा है, जो आप लोगों को अची तरीका दिखनी रहा होगा, लेकिन आप जब भी आप खुद भी coding करोगे, तो आपको इतना छोटा रहेगा, दिखेगा, नहीं font, तो font हम कैसे बराते हैं, वही मैं आपको यहां पर समझा दूं, आपको जाना है, window में सबसे last options में आना है, preferences में, preferences में जब आप जाएंगे, तो आपको एक चीज दिखेगा, और वो क्या है, होगा, वो क्या है, preferences में जब आप जाएंगे, तो यहां पर general होगा, general जो expand करेंगे आप, नीचे आना आपको editor दिखेगा, editor पर double click करेंगे आप, ठीक है, और फिर यहां पर आपको मिलेगा text editor, editor के अंदर text editor, ठीक है, इसको आप double click कर दो आप, और यहां पर आपको मिलेगा colors and fonts, जैसे इस पर आप click करेंगे, उसके बाद सबसे last आना text font, इस पर double click आप करेंगे, जैसे आप double click जब आप करेंगे, उसके बाद यहां पर यहां जाएगा size कितना चा and close कीजिए, बस अब देखोगे, front size बढ़ चुका है, और आपको अच्छे से visibility भी होगा, और जब आप खुद भी coding करेंगे, तो आपको पता होना चाहिए कि आप किस तरीके से front size को आप बढ़ा सकते हो, ठीक है, आप आप बात करते हैं कि यह error क्यों आ रहा है, इसको कैसे स ठीक है, और जब आप देखेंगे, फिर से अभी भी मुझे error आपको यहाँ पर दिखाई ही रहा है, ठीक है, तो इस error को ignore भी किये कर सकते हो, आपको कोई फरक नहीं पड़ेगा, और मैं फिर से यहाँ पर मैं लिखेता हूं क्या 3.0 और अब मैं यहाँ पर से सेव कर रहता ह ठीक है, तो आप जैसे देखो, वापस से मैं 3.0 किया, यह error यहाँ से निकल चुका है, ठीक है, अब यहाँ पर कोई error है, बिलकुल कोई error नहीं है इस project के अंदर, ठीक है, तो आपको करना क्या है, पहले कितना था, 3.0 ही था, लेगिन मैंने उसको हटा दिया, मैंने क्या लि पास एक web.xml फाइल है, जिसमें बहुत सारे stml का information यहाँ पर दिया हुआ है, अब यहाँ पर हम एक simple सा, एक stml फाइल अगर अगर रण करना हो, यहाँ पर कैसे रण करेंगे, वो थोड़ा सा मैं आपको बटा दे, अब आपको करना क्या है, कि stml फाइल हम eclipse में कैसे रण कर सकते हैं, अगर आप जावा में कोडिंग करना चाहते हो, और उसमें हम किस तरीके से HTML के फाइल कहां रखेंगे, वो चीज़ आप यहाँ पर देखेंगे, कैसे कर सकते हैं, कहां पर रखेंगे, सब कुछ web app में रखेंगे, यानि web app को select रखना है, ठीक है, right click करना है, इसी प यहाँ पर फाइल का नाम आएगा, ठीक है, फाइल का नाम मैं वही दे रहा हूँ, जो यहाँ पर देखोगा, कि यह जो अभी जो मैं आपको बताया था, यह वाला फाइल देखो, फस्ट वाला, welcome फाइल के निचे, welcome फाइल के में कहा लिखा, index.html, यही नाम मैं देता आप देखेंगे कि पूरा html का जो जो भी syntax होता है, पूरा बना बनाया, आपके पास यहाँ पर दे दिया है, पुरा html है, head है, body है, title है, सब कुछ यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, अब body part के अंतरा आपको कुछ print करना है, मांगो कि मैंने एक h1 tag दे दिया, मैंने लिख और इसको save, यहाँ पर देखेंगे, इस बात पर आप जो भी changes करोगे, जैसे index.html आपको दिख रहा होगा, इसके बगल में उससे पहले एक छोड़ा सा s-trick sign दिखेगा, star sign दिखेगा, star sign का मतलब जो भी changes किया, वो save नहीं हुआ है, control s कीजिए, keyboard से मैं control s किया, आप देख तो आपको क्या करना है कि run करने के लिए यहाँ पर जाना है, ठीक है, पहले हम लोग क्या करते थे, जब go java सिखा करते थे, अगर आपने भी किया होगा, यह run बटन होता था, इसको click करते थे, नहीं, अभी यहाँ पर ऐसे नहीं करना है, आपको क्या करना है, जो project का नाम ज सरवर करना है कि सरवर्थ यहां पे आ चुका है लेकिन आपको यहां पर बता रहा है जैसे हमने यह चीज़ किया है और अब देखेंगे कि आपका जो प्रजेक्ट है और इस कंटीनर पर आचुका और उसके बाद अब नेक्ट बुटन काम नहीं कर रहा है अब जैसे इस फिनिश बटन पर खुड़ू उसके बाद आप लेंगे सरवर स्टॉप से स्टार्टिंग मोड में आ रहा है और आपसे अलाव मंग रहा है कि यहां पर अलाव करो इसको स्टार्ट होने में ठीक है मैंने आप अलाव कर दिया है और इसके बाद यहां पर किसका नमबर होता है यह पैची टॉमकैट का पोड़ नमबर होता है ठीक है और higher-ंश को रन कर रहे हैं कि माई first अब है यह जो है इसे मैं रान कर रहा हूं जैसे मैंने यह हैंपर पर ऑटोमेटिक आ गया और यह हमने जो कुछ दिखा है यह मैसे मिल तो यहां पर जो फाइल है यहां पर अगर आप देखोगे मैंने यहां पर क्या रखा इंडेक्स.stml नाम पहले से दिया हुआ है और यहां पर विप.xml में सबसे पहले यहां पर जो कुछ भी यहां पर लिखा है यानि इसके अंदर विलकम फाइल का यह ओपन टैग है और यह ह क्लोजिंग तैग है इसकी अंदर हमने हमने लिखा इंडेक्स.stml हमने नहीं लिखा यह पहले से लिखा Fahrण था ठेक है तो यह क्या करता है कि अपने इस पूरे प्रोजेक्ट में वह सर्च करता है कि इंडेक्स.stml है क्या तो उसने देखा कि हां है तो बस इंटरनली को गया और इसको आराम से उसमें रंड कर दिया ठीक है लेकिन अगर आपने इसका नाम चेंज कर दो या इसको मैं ड़ीट कर दो और थेक है और डूसरा HTML फाइल बनाता हूं और में रन करता हूं जैसे मालों कि यहीं को कर दे हैं तो indicator Serve कर लो और वी इंडेक्स क्ष़श्च कर रहा है से प्र पार्जैक्त क्या है राइट क्लिक्र प्रफच कर दिया और रटर्बिक कर दिया और एहां पे ने्ट्स करते हुए किलिक किया अब सब्सक्राइब करें तो सब्सक्राइब करें तो आप देखेंगे आप देखेंगे यहां पर क्या दिखा रहा है कि सब्सक्राइब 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 करें तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा इंटर्नली जो है वो विल्कम फाइल के अंदर यानि वेब डॉट एक्समेल के अंदर में जो भी फर्स्ट यहां पर आप जो भी इंफर्मेशन लिखा हुआ है पहले वह उसी को जाके सर्च करता है अगर इस नाम का कोई भी फाइल एविलेबल नहीं है तो वह आपको यहां पर बोल रहाए जिए आपको दिखाता है फाइल नहीं आप जो यहां पर जो भी का नाम देने तो वह चीज़ आप यहां पर जरूर आप सही से आप लिखते हैं ताकि प्रॉपर तरीके से होगा जैसे कि मान लो कि मैंने कुछ अच्छा यह को जरूरी नहीं लिखें नहीं आप कुछ भी लिख सकते हैं तो आप नया भी आप बना सकते हैं तो आप यहां पर क्या करेंगे अभी मैने क्या किया कि अभी मैने यहां पर क्या लिखा है विलकम और है यहां पर यहां पर आपको नीचे html file आपको दिखेगा इसको क्लिक करो और इसका नाम मैंने भी क्या देदिया hello.html नाम देदिया और next करते लिए फिनिस कर दिया यह फाइल हमारे पास बने चुका है ठीक है अब यहां पर मैंने s2 tag डाल दिया और यहां पर मैंने लिखता हूं क्या कि we are in hello.html पेज ताकि आपको समझे माइए कि कौन सा पेज रन हो रहा है ठीक है इसमें यहां पर मैंने देदिया अब इसको रन किया ठीक है अब कैसे रन करें कि अब देखेंगे यहां पर देखेंगे यहां पर होगा और अब देखते हैं कि आपको यहां पर देख पार कि यहां तक करना है । आई होब की यह चीजड के लिए होगा कि बहुत सारे स्टोंश को यह प्रवल्म होता है कि कैसे हम पूर्ज आवा का थे कि सब्सक्राइब कर लेते हैं लेकिन एड़द्वा में यह में पार आता है कि सर्वर को कैसे च्रूंधा कि आाए होगा तो पोसिस करते हैं कि जो आपने दो अलग वर्जन में आपको दिखाया था है ना एक तो था इंटरप्राइज एडिशन तो इंटरप्राइज एडिशन वहां पर लेना है इस बात पर आपको ध्यान देना है ठीक है कि यह चीज आपको अच्छी तरीके समझ में आया होगा आगे हम इसको अभी जो भी आपने सिखा है उसका करके आप देख सकते हैं एक चीज और मैं आपको बताओ यहां पर कि अभी आपका सर्वर स्टार्टेड में आपको यहां पर दिखा रहा है लेकिन अगर जैसे अभी मेरा जो यह रन हुआ हुआ है कि मैं चाहता हूं कि मेरे एकलिफ्स में मतलब मेरे ब्रायुजर पे आप यहां पर इसको सिल्क करते कापी कर लिया है और अपने ब्रायुजर पर आता हूँ और इहां पर पे पेस्ट कर दिया और एंटर करता हूं ठीक है हुआ है यहां पर एक सब्सक्राइब हुआ है यहां पर आपको यह जो है लोकल होस्ट आप इस तरिके से भी आप लिख सकते हैं इतना लिखा और यहां पर अब आपके सिस्टम में अच्छी तरिके से आपने यहां पर आपकर चुके हो कोई प्रॉल्लम यहां पर नहीं होगा ठीक है अच्छा यह पर चीज़ रहा है यह जब होगा यह उस वक्त अगर आपके पास इंटरेट भी नहीं भी है तो भी कोई प्रॉल्लम नहीं होगा यह प्रॉपर तरीके से काम करेगा इस चीज़ की आप समझ लोग इसके लिए इंटरेट की ज़रूद नहीं है यह जो है लेकिन इस बात पर ध्यान लगए कि यह स्टार्ट मोड में होगा तो ही यह पेज ओपन होगा अगर मैं इसको स्टॉप कर द यहां पर रखता हूं और पर यहां पर एंटर करता हूं देखो यह आपके ब्राउसर पडिर्क्ली ओपन आपको करके आपको यहां पर दिखा रहा है कोई लेकिन अब मैं वापस प्र होगा और यह सब्सक्राइब में इस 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 सरवर पे यह प्रजेक्ट जो है डिप्लाइम्ट हो चुका है ठीक है अच्छा आप मैंने क्या किया इस प्रजेक्ट यह जो एकलिप्स के अंदर जो मारे पास स्टॉप करता है यानि वापस से में सर्वर पर आता हूं यहां पर दिखा रहा है अब स्टॉप मूड में आ चुका है अब मैं वापस से यहां पर आता हूं अब से में इसको हुआ करेंगे तो आप रहे हैं तो यह आप अच्छी तरीके से ड् tailored के और प्रक्रिक कीजिए समझे और आपको जावा से लिंक करेंगे जावा का पूरा पूर्ड हम लोग यहां पर जो ऐसार सी है में लोग पूरा एक करेंगे अलग लग क्लासे करेंगे और फिर इसके अपने सिस्टम में इतना चीज आप करके रखे ताकि आप बहुतर तरीके से चीज को आप समझ पाएंगे क्योंकि जब तक कि आप एडिटर क को नहीं समझ पाएंगे अच्छी तरीके से फिर आप नहीं कर पाएंगे अई होब कि यह चीज आप को प्लेर हुआ होगा